हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है अतुल जैन। तो भाई आप सभी के पास मोबाइल फोन्स होंगे, मोबाइल फोन में कनेक्शन होंगे। आ, क्या आपको पता है कि एक व्यक्ति, एक यूजर जो है वो अधिकतम कितने मोबाइल कनेक्शन ले सकता है? और अगर आपके पास उससे ज्यादा मोबाइल नंबर के कनेक्शन हैं तो आप पर क्या कार्रवाई की जा सकती है? इन्हीं सब चीजों को लेकर ट्राई का एक भारत, भारत सरकार का एक नियम आया है, तो उसके बारे में मैं आपको बहुत संक्षेप में बताऊंगा, बस पांच मिनट में केवल। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी चर्चा, लेकिन उसके पहले याद रखिए 8 तारीख को शाम 6 बजे से हमारा P2I बैच शुरू हो रहा है। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और Mains के, Mains के क्वेश्चंस का डेली आपको जो है फीडबैक दिया जाएगा, प्री Mains की टेस्ट सीरीज, 18 किताबें आपके घर पे। और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो Mains की तैयारी के लिए आपको हम दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब इसी खर्चे में इंक्लूडेड होगा। तो आज ही एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को एक सही आकार प्रदान कीजिए। चलिए, तो भाई नियम ये कहते हैं कि भारत में हर व्यक्ति के पास, आप अगर किसी सामान्य जगह से आप कनेक्शन ले रहे हैं तो एक व्यक्ति के पास 9 से ज्यादा सिम कार्ड नहीं हो सकते। 9 सिम कार्ड की एक सीमा जो है सरकार ने तय की है कि 9 सिम कार्ड तक आपके पास हो सकते हैं। इसका अपवाद है अगर आप असम क्षेत्र के हैं या फिर आप पूर्वोत्तर राज्यों के हैं, बाकी पूर्वोत्तर का जो एक सर्कल बनाया गया है टेलीकॉम, ठीक है, या फिर आप जम्मू कश्मीर के हैं, तो इन जगहों पर सुरक्षा कारणों से इस सीमा को 6 रखा गया है कि आपके पास अधिकतम 6 सिम कार्ड हो सकते हैं, 6 से ज्यादा सिम कार्ड आपके पास नहीं होने चाहिए। ठीक है, तो भाई भारत में टेलीकॉम चीजों को मैनेज करने के लिए जो टेलीकम्युनिकेशन अधिनियम है, जो भारत का टेलीकम्युनिकेशन अधिनियम है 2023 का, वो ये कहता है कि अगर आपके पास इस सीमा से ज्यादा सिम कार्ड हैं तो वो रद्द तो हो ही जाएंगे। जैसे ही ये फ्लैग हो गया कि भैया आपके पास ज्यादा सिम कार्ड है, आपके पास 9 सिम कार्ड है, आपने और ले लिए हैं, तो वो रद्द तो हो ही जाएंगे। इसके अलावा कानून में कुछ प्रावधान ऐसे भी हैं कि आप पर पचास हजार रुपए से लेकर 2 लाख तक का जुर्माना भी लग सकता है। इस प्रकार के भी प्रावधान इस कानून में किए गए हैं। इसमें और इंपॉर्टेंट चीज यह है बेटा, देखिए तो इसको आप फिर भी कोर्ट में डिफेंड कर सकते हो कि भाई मेरे को पता नहीं था या फिर बहुत सामान्य चीजें थी, मैंने पहले लिया था, फिर मेरे यहां लोग काम करते हैं उसके लिए मैंने लिया वगैरह वगैरह। प्रॉब्लम तब आती है अगर आपने ये सिम कार्ड जो है किसी फ्रॉड तरीके से लिए हो, क्योंकि आमतौर पर क्या है, अगर आपके पास भाई इससे ज्यादा सिम कार्ड है तो आपको नए सिम कार्ड मिलेंगे ही नहीं, जो, जो आपकी कंपनी है वो नया सिम कार्ड एक्टिवेट ही नहीं करेगी। लेकिन अगर आपने किसी फ्रॉड तरीके से ये सिम कार्ड लिए हैं तो उसमें आपको 3 साल की जेल तक हो सकती है।
तीन साल की जेल हो सकती है, पचास लाख रुपए तक का जुर्माना उसमें संभव है। तो गंभीर अपराध माना जाता है अगर आप फ्रॉड डेटा के साथ सिम कार्ड लेते हैं, आप अगर सिम कार्ड ऑक्यूपाई करते हैं। क्योंकि याद रखिए सिम कार्ड जो होते हैं यार वो सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। बहुत बार ऐसा होता है आतंकवादी घटनाओं में, आपराधिक घटनाओं में जिन सिम कार्ड्स का प्रयोग किया जाता है, जब उनको ट्रैक किया जाता है तो वो किसी के फर्जी नाम पर होते हैं, वो किसी ऐसे नाम या पते के आधार पर लिए गए होते हैं जो किसी का होता ही नहीं है, या फिर किसी का किसी ऐसे व्यक्ति का होता है जिसको कोई जानकारी ही नहीं है कि उसके नाम पर कोई सिम कार्ड लिया गया है। तो यहां पर कानून यह भी कहता है कि अगर आपके नाम पे कोई फर्जी सिम कार्ड लिया गया है और उसकी संख्या बढ़ जाती है, वो फ्रॉड तरीके से लिया गया है, तो उसकी भी जिम्मेदारी आपकी ही होगी। यह बात याद रखिए भाई। तो इसका बहुत ध्यान रखना है कि आजकल क्या होता है, हम लोग अपना आधार कार्ड तो हर जगह दे देते हैं। आप किसी होटल में चेक इन किए, उसने बोला सर आधार कार्ड दीजिए, आपने दे दिया, उसने फोटोकॉपी निकाल के रख ली। बात सही है कि नहीं है? देखो ये डेटा की बात को समझिए। अब उसके बाद आपकी आधार कार्ड की जो फोटोकॉपी उसने रखी उसका क्या हुआ? हो सकता है ये फोटोकॉपी प्रयोग करके वो सिम कार्ड खरीद रहा हो कहीं से। ये बात संभव है कि नहीं है? पूरी तरह से संभव है भाई। आप किसी भी होटल में जाओ, आजकल आपका आधार कार्ड मांगेगा कि नहीं मांगेगा कि सर आधार कार्ड दिखाइए, वो उसकी उसकी फोटोकॉपी स्कैन करके भी रखता है व्यक्ति। तो इसका या आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आपका आधार कार्ड, ये सब कुछ रखता है, तो हो सकता है इसके आधार पे वो सिम कार्ड खरीद रहा हो। तो बेटा नियम यह कहता है कि अगर किसी अन्य व्यक्ति ने भी आपके डेटा का प्रयोग करके सिम कार्ड खरीदे हैं, आपके नाम का प्रयोग करके, तो उसकी जिम्मेदारी आपकी है, उस व्यक्ति की नहीं है। उसकी तो है ही, वो पकड़ा जाएगा, जेल जाएगा, लेकिन आपकी जिम्मेदारी है, आप पर भी जुर्माना लग सकता है। अब सवाल यह आता है कि मुझे पता कैसे चले भाई, भाई मेरे नाम पे कितने सिम कार्ड लिए गए हैं मुझे पता कैसे चलेगा? यह बात अगर है तो, तो उसके लिए सरकार ने क्या किया है, एक संचार साथी नाम का पोर्टल बनाया है। संचार साथी या सारथी, संचार साथी, माफ कीजिएगा, संचार साथी नाम का पोर्टल बनाया है। इस पोर्टल पे जाइए, अपना मोबाइल नंबर डालिए, आपको ओटीपी आएगा, वो वेरीफाई कीजिए और आपके नाम पर कितने सिम कार्ड रजिस्टर्ड हैं, रजिस्टर्ड हैं उसकी लिस्ट आ जाएगी। तो जो नंबर आपका है उसको रखिए, जो नंबर आपका नहीं है वहां पर आप कह सकते हैं कि ये नंबर मेरा नहीं है, वहां ऑप्शन दिया गया है नॉट माई नंबर या नॉट इन यूज. कई बार क्या होता है, आपने बहुत पहले कोई नंबर लिया था, उसको आप प्रयोग नहीं कर रहे, लेकिन वो दोबारा किसी को बटा नहीं, अभी भी आपके नाम पे आवंटित है, तो आप उनको रद्द करा सकते हैं। इस पोर्टल पे यह सुविधा उपलब्ध है। तो संचार साथी पोर्टल जाके आज चेक कीजिएगा, यह बहुत जरूरी है कि आपके नाम पे कोई ज्यादा नंबर अगर रजिस्टर्ड हो तो आप उन्हें रद्द करा सकते हैं। ठीक है, यह आप याद रखिएगा। अच्छा, एक सवाल इसमें यह आता है कि मान लीजिए मेरे पास नौ से ज्यादा नंबर है, लेकिन वो पहले से हैं, मतलब मैं तो भाई बहुत पहले मैंने कभी लिए थे, मेरे पास टीम काम करती थी, उसके लिए मैंने दस सिम कार्ड लिए थे, तो क्या? तो उसमें डरने वाली कोई बात नहीं है, इस पे कोई दंडात्मक प्रावधान नहीं है। अगर आपके पास पहले से नौ से ज्यादा नंबर हैं तो आपको बस कंपनी को बोलकर उन नंबर्स को दोबारा से वेरीफाई करवाना पड़ेगा।
आपको कंपनी को बताना पड़ेगा, जो भी आपकी टेलीकॉम कंपनी है, कि भाई ये नंबर मेरे पास पहले से हैं, आप इनको वेरीफाई कर लीजिए। वो एक बार दोबारा इन सबका केवाईसी कर लेगी, वेरीफाई कर लेगी और उसमें नौ नंबर आपके पास छोड़ के बाकी नंबरों को बंद कर देगी। ये प्रावधानों के तहत किया जा सकता है, तो इसमें आपको कोई डरने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिए, अपने डेटा को बचा कर रखिए, सुरक्षित रहिए। चलिए अब जाते जाते आपको एक बार दोबारा से बता दूं कि देश का सबसे अच्छा बैच जो होता है हिंदी मीडियम में तैयारी करने का, 8 जुलाई से शुरू हो रहा है शाम 6 बजे से। तुरंत जुड़ जाइए, बिल्कुल इंतजार मत कीजिए। एजे लाइव कोड लगाइए, सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे फीस है। मेरी बात मत मानिए, हमारे अध्यापकों के वीडियो देखिए यूट्यूब पे, मजा आएगा, समझ में आएगा तो लीजिए, निश्चित तौर पे आएगा, आपको इससे अच्छा बैच नहीं मिलेगा। आज ही एजे लाइव कोड लगाइए, इस बैच से जुड़िए और अपनी तैयारी को एक सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.